हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर सोशियोलॉजी के लिए यहाँ पर आपको काफ़ी मदद मिलेगी। नेट एग्ज़ाम के अलावा अगर आप सेट, पीजीटी या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ एग्ज़ाम सोशियोलॉजी से देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। एंड अब बात कर लेते हैं वीडियोस की, तो इन सभी से जुड़े हुए वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सभी का अलग-अलग फोल्डर बना हुआ है तो आपको वहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन्हें भी ज़रूर देख लीजिएगा। आपका बात करें सोशियोलॉजी का जो सिलेबस है, सेकेंड पेपर सोशियोलॉजी का जो सिलेबस है, इसमें जितने भी थिंकर्स हैं इनसे रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, प्लस जितने भी तरीके से क्वेश्चंस अभी तक एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं आपके लिए एग्ज़ाम के लिए, और या फिर हम बात करें अभी तक जितनी भी एग्ज़ाम में बुक्स पूछी जा चुकी हैं उनसे जुड़े हुए वीडियोस, और कुछ वीडियोस आपके थिंकर से जुड़े हुए मिलेंगे जिन, जिनके द्वारा जो कॉन्सेप्ट दिया गया है, अवधारणाएं दी गई हैं, उनके बारे में बताया गया है। ये सभी वीडियोस आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा। एंड जो इधर 2020 से जुड़े हुए जो वीडियोस आ रहे हैं उनमें आपको यूनिट वाइज कंप्लीट कराया गया है, जिसमें फर्स्ट यूनिट से लेकर टेंथ यूनिट पूरी कंप्लीट कराई जा चुकी है। और इसके अलावा अभी आ, हाल ही में आ, कुछ कॉन्सेप्ट बेस्ड वीडियोस आ रही हैं, जिसमें बात करें श्रीनिवास की तो इनकी प्रभुत्व जाति की अवधारणा क्या थी उसके बारे में एक वीडियो है। सेकंड वीडियो बात करें संस्कृतिकरण की अवधारणा ये क्या है इसके बारे से में बताया गया था। एंड स्थानीयकरण की जो अवधारणा है जो कि मैकिम मेरिट की है इसके बारे में भी बताया गया है। तो इन सभी वीडियोस को अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं विश्व पर्यावरण दिवस 2020 के बारे में, ठीक है। तो ये आपके फर्स्ट पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है एंड सेकंड पेपर सोशियोलॉजी में एनवायरनमेंट है तो उससे रिलेटेड भी ये है। तो देख लेते हैं विश्व पर्यावरण 2000 जो दिवस है 2020, तो आप जैसा कि जानते हैं प्रतिवर्ष 5 जून को मनाया जाता है। थीम के बारे में बात करें जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। इस वर्ष इस दिवस की थीम की बात करें तो जैव विविधता, ठीक है, यानी बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, बायोडाइवर्सिटी। ये जो थीम है वह जैव विविधता संरक्षण के लिए तत्काल प्रयास किए जाने का आह्वान करती है। आगे देख लेते हैं उद्देश्य के बारे में बात कर लें तो इसका जो उद्देश्य है यह पर्यावरण की सुरक्षा के लिए वैश्विक स्तर पर जागरूकता को फैलाना है। इसका उद्देश्य क्या है? पर्यावरण की सुरक्षा के लिए वैश्विक स्तर पर जागरूकता को फैलाना है। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसे यहाँ पर ध्यान से देखिएगा।
कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय इस बार विश्व पर्यावरण दिवस जो समारोह है वह वर्चुअल तरीके से आयोजित कर रहा है, जिसमें नगर वन जो विषय है उस पर विशेष जोर दिया गया है। ठीक है, नगर वन नामक विषय पर विशेष जोर दिया जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में अगर हम बात करें तो जो शुरुआती चर्चा की गई थी वो 1972 में की गई थी। ठीक है, स्टार्टिंग में कब बात हुई? 1972 में, और मानव पर्यावरण पर आयोजित संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दौरान हुई थी। ठीक है, 1972 में मानव पर्यावरण पर आयोजित संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दौरान हुई थी। 1974 की बात करें तो वहाँ 1974 से अब तक प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस का आयोजन किया जा रहा है। 1974 से अभी तक हर आ, साल 5 जून को पर्यावरण दिवस हम लोग विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, हर बार अलग अलग देश विश्व पर्यावरण दिवस की मेज़बानी करते हैं। इस वर्ष यानी 2020 की बात करें तो इसकी मेज़बानी कोलंबिया एवं जर्मनी साथ मिलकर ये दोनों कर रहे हैं। इसका आयोजन प्रत्येक वर्ष संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा किया जाता है। यहाँ ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मेज़बानी किसने की है और इसका जो आयोजन है हर साल संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा किया जाता है, ये आप ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, इस अवसर पर जैव विविधता संरक्षण के लिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम एवं इसके सहयोगी यानी UN decade on ecosystem restoration नामक पहल की शुरुआत करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा। आपके फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर सोशियोलॉजी के लिए इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा आप लोग। आगे देखिए, यह मानव और प्रकृति के बीच के संबंधों को पुनर्स्थापित करने वाली एक वैश्विक पहल है। ठीक है, मानव और प्रकृति के बीच संबंधों को पुनर्स्थापित करने वाली एक वैश्विक पहल है। इस पहल की अवधि के बारे में बात करें तो क्या होगी, 2021 से 2030 तक होगी। ठीक है, ये जो मानव प्रकृति के बीच संबंधों को पुनर्स्थापित करने के लिए जो ये वैश्विक पहल है, इस पहल की अवधि की बात करें तो 2021 से 2030 तक है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं जैव विविधता के संदर्भ में भारत की स्थिति के बारे में। तो भारत में भूमि क्षेत्र की तुलना में मानव एवं मवेशियों की आबादी ज़्यादा होने के बावजूद यहाँ आठ प्रतिशत जैव विविधता मौजूद है। विश्व के 35 जैव विविधता वाले हॉट स्पॉटों में से चार जो हॉट स्पॉट हैं वो भारत में हैं, जिसमें कई स्थानिक प्रजातियां पाई जाती हैं। अब वारजे शहरी वन क्षेत्र के बारे में बात कर ले तो देख लेते हैं, जैव विविधता की एक प्रयोगशाला महाराष्ट्र के पुणे शहर में 40 एकड़ की वन भूमि पर एक जंगल यानी जो वारजे शहरी वन है ये क्षेत्र है, इसको विकसित किया गया है। इस जंगल में आ, बात करें पैंसठ पैंसठ हज़ार से अधिक पेड़ हैं, ठीक है, पैंसठ हज़ार से अधिक पेड़ हैं और पाँच तालाब और दो वॉच टॉवर भी बनाए गए हैं। वर्तमान में यह जंगल तेईस पौधों की प्रजातियों, उनतीस पक्षी प्रजा प्रजातियों, पंद्रह तितली प्रजातियों, दस सरीसृप एवं तीन स्तनपायी प्रजातियों के साथ जैव विविधता से संबंध है। यहाँ कई पेड़ 25 से 30 फीट तक लंबे हैं। यह शहरी वन परियोजना शहरी पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने में मदद कर रही है। पुणे का यह वारजे शहरी वन क्षेत्र अब देश के बाकी हिस्सों के लिए एक रोल मॉडल है, ठीक है। अब आगे देखिए, भारतीय नौसेना पर्यावरण संरक्षण के का जो रोड मैप है इसके बारे में देख लीजिए। तो भारतीय नौसेना के लिए पर्यावरण संरक्षण और हरित पहल एक प्रमुख क्या है, लक्ष्य है। एक जिम्मेदार बहुआयामी बल के रूप में भारतीय नौसेना ने ऊर्जा संरक्षण, समुद्री प्रदूषण में कमी और ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों का उपयोग करके अपने पर्यावरणीय फुटप्रिंट में कमी लाने पर जोर दिया है। भारतीय नौसेना पर्यावरण संरक्षण रोड मैप भारतीय नौसेना के ब्लू वाटर ऑपरेशन के लिए ग्रीन फुटप्रिंट वाले विजन की प्राप्ति का मार्गदर्शक दस्तावेज एवं प्रमुख प्रवर्तक रहा है। नौसैनिक जहाज़ों के इंजन से होने वाले प्रदूषण को कम करने के उद्देश्य से भारतीय नौसेना ने ईंधन मानकों में सुधार करने के लिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ क्या किया है, समझौता किया है। उल्लेखनीय है कि नए मानक अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों से बेहतर होंगे। इसमें सल्फर की मात्रा अत्यंत कम होगी, जो लंबे समय में उत्सर्जन के स्तर के साथ साथ जहाज़ों पर भी रख रखाव की आवश्यकताओं को क्या करेगी, ये कम करेगी, काम करेगी, ठीक है। भारतीय नौसेना ने स्वैच्छिक रूप से जहाज़ों से होने वाले प्रदूषण की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन यानी मॉरपोल 73, 78 की सभी छः अनुसूचियों को लागू किया है। नौसैनिक जहाज़ों से उत्पन्न होने वाले कचरे का निपटान करने के लिए इन पर जो मॉर्फोल है, ठीक है, मार्फोल है, उसके अनुरूप प्रदूषक नियंत्रक उपकरणों जैसे कि ऑयल वाटर सेपरेट्स और सीवर्स ट्रीटमेंट प्लांट को लगाया गया है। इसके अलावा बंदरगाह के पानी का रखरखाव सुनिश्चित करने के लिए मुंबई स्थित नवल मटेरियल्स रिसर्च लेबोरेटरी नामक त्वरित बायो रेमिडिशन तकनीक भी विकसित की गई है। अब मॉरपोल की बात कर ले तो जो मॉरपोल है यह जहाज़ों के परिचालन या उनसे आकस्मिक कारणों से होने वाले प्रदूषण की रोकथाम पर आधारित मुख्य अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है, ठीक है। ये क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा मॉरपोल कन्वेंशन को 2 नवंबर 1973 को अपनाया गया था। इस कन्वेंशन से संबंधित वर्ष 1978 के प्रोटोकॉल को वर्ष 1976 से 77 की जो समुद्री टैंकर दुर्घटना है उसके मद्देनज़र उसके उसको ध्यान में रखते हुए यह अपनाया गया था, ठीक है। वर्ष 1973 की बात करें तो मॉरपोल कन्वेंशन को 1978 तक लागू नहीं किया गया था।
जब इस कन्वेंशन से संबंधित वर्ष 1978 के जो मॉरपोल प्रोटोकॉल है उसको तब अपनाया गया था। इसने वर्ष 1973 के कन्वेंशन को अपने में समाहित कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो प्रोटोकॉल है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, मैचिंग में भी पूछ सकते हैं और पूछ भी सकते हैं किस लिए अपनाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा। तो इतना था आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। आपको अच्छे से देखना है, आपके फर्स्ट पेपर में भी पूछ सकते हैं, और जो कथन वाला आता है ना आजकल वही ज़्यादा पूछा जा रहा है एग्जाम में, तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.